दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं हिंदी सौ मार्क्स के मॉडल पेपर का सॉल्यूशन। सो ये जो है बिहार बोर्ड के स्टूडेंट के लिए है, चाहे वो साइंस, कॉमर्स और आर्ट्स के स्टूडेंट के हों। तो यहाँ पे जो है जो भी क्वेश्चन आते हैं मॉडल पेपर में वो क्या होती है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहती है, साथ में वो होती है जो कि आपको यहाँ पे पैटर्न बताया जाता है। तो मॉडल पेपर आप लोग ज़रूर अच्छे से सॉल्व कर दीजिए। सबसे पहले यहाँ पे आती है खंड अ। तो खंड अ में क्या आ जाती है, वास्तुनिष्ठ प्रश्न यानी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन। यहाँ पे क्या दिया हुआ निर्देश, प्रश्न संख्या एक से साठ तक के प्रत्येक प्रश्नों के साथ चार विकल्प दिए गए हैं, जिनमें से केवल एक कोई एक जो है सही है। इन साठ प्रश्नों में से किन्हीं पचास प्रश्नों को अपने द्वारा चुने गए सही विकल्प को ओ एम आर सीट में चिन्हित करें। यहाँ पे टोटल आपको साठ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिए हैं, जिसमें से आपको केवल पचास का जवाब देना है। सो चलिए हम लोग बिना रुके स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन से। लेकिन अगर आप इस वीडियो को लाइक नहीं किए तो एक लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। और यहाँ पे पहला क्वेश्चन जो है क्या है, सदैव शब्द का संधि विच्छेद है। सदैव शब्द का संधि विच्छेद है, तो राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन डी, सदा जोर एव, ऑप्शन डी राइट हो गई। दो नंबर क्वेश्चन है, स्वर्ग प्राप्त कौन समास है। स्वर्ग प्राप्त कौन समास है, तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगी सी, तत्पुरुष समास। तत्पुरुष समास, ऑप्शन यहाँ पे सी राइट हो गई। एक का ऑप्शन डी और दो का राइट आंसर ऑप्शन सी। चलते हैं तीन और क्वेश्चन देखने को। तो इसमें क्या है, तीन और क्वेश्चन में आ जाती है करबक के रचयिता हैं। करबक के रचयिता हैं, तो तीन का राइट आंसर हो जाएगा option D Jaisi, option D हो जाएगा जायसी यहाँ पे राइट आंसर। चार नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है, जायसी रचित पद्मावत की भाषा क्या है। आ, मतलब पद्मावत की भाषा क्या है जो कि जायसी जी लिखे हैं। तो चार का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, क्या चीज़, अवधि में, आ, जो कि अवध का लैंग्वेज है। अगला यहाँ पे देख लेते हैं पाँच नंबर क्वेश्चन क्या है। तो पाँच नंबर क्वेश्चन अच्छे से देख लेते हैं। यहाँ पे परम औषध परमौषध शब्द का संधि विच्छेद है, तो पाँच का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, परम जोर औषध। क्या चीज़, परम जोर औषध, ऑप्शन सी राइट हो गई। दोस्तों छः नंबर क्वेश्चन देखने से पहले आपको एक बात बता देते हैं जो कि आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। वो ये है कि आपके लिए एक एप्लीकेशन तैयार किया गया है, मोबाइल एप्लीकेशन, जो कि आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। उसमें क्या है ना कि सारे सब्जेक्ट का पी डी एफ आपको मिल जाएगा, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, we we I question, सारे कुछ आपको मिल जाएंगे उस एप्लीकेशन में। आप वहाँ से देख सकते हैं, उसको डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत ही हेल्पफुल आपके लिए क्लास ट्वेल्थ और क्लास टेंथ के स्टूडेंट के लिए है। सो जाइए डाउनलोड करिए, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और क्वेश्चन यहाँ पे क्या है, धन शब्द का लिंग निर्णय करें। तो लिंग निर्णय से भी बहुत क्वेश्चन आते हैं, लगभग चार क्वेश्चन आएंगे आपको लिंग निर्णय से, तो आप लिंग निर्णय को जरूर अच्छे से देख लीजिए। यहाँ पे छः नंबर क्वेश्चन में क्या आ जाती है, धन शब्द का लिंग निर्णय करें। तो स्त्रीलिंग होगी या पुल्लिंग होगी या फिर उभयलिंग होगा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो छः का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पुल्लिंग हो जाएगा, ऑप्शन बी। धन जो है पुल्लिंग है। अगला क्वेश्चन है, अनचाहा शब्द में उपसर्ग है, तो सात का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अनचाहा का अन हो जाएगा, ऑप्शन ए। देखो उपसर्ग क्या होता है, पहले वाला होता है, और जो है प्रत्यय क्या होता है, बाद वाला होता है। सो यहाँ पे उपसर्ग पूछ रहा है तो क्या हो जाएगा अन, ऑप्शन ए यहाँ पे राइट हो गई। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं आठ नंबर, इसमें क्या है, उद्गम शब्द का संधि विच्छेद है, तो क्या होगा आठ का राइट आंसर ऑप्शन बी उत्जोरगम, ऑप्शन बी यहाँ पे राइट हो गई। नौ नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है, कन्या का आ, क्या अर्थ है, कन्या का क्या अर्थ है, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन डी यानी गोद, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगी। दस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पे क्या है, नाभादास किस काल के कवि थे, नाभादास किस काल के कवि थे, तो दस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी भक्ति काल के कवि थे। और यहाँ पे ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, सूरदास के गुरु का क्या नाम है, तो सूरदास के गुरु का क्या नाम है, तो ग्यारह का राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन सी वल्लभाचार्य, वल्लभाचार्य यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगी। बारह नंबर क्वेश्चन यहाँ पे आती है, क्या है, शिवा बावनी शिवा बावनी में किसकी वीरता का वर्णन है, तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगी ऑप्शन सी शिवाजी की, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं तेरह नंबर क्या है, पंडिताई शब्द है, पंडिताई शब्द है, तो यहाँ पे राइट आंसर तेरह का हो जाएगा ऑप्शन ए जातिवाचक संज्ञा हो जाएगा। कौन सा संज्ञा है वो पूछ रहा है, तो यहाँ पे जातिवाचक संज्ञा मतलब पूरी जाति का यहाँ पे बोध हो रहा है, तो इसलिए जातिवाचक संज्ञा हो जाएगा, ऑप्शन ए राइट। अगला क्वेश्चन देखते हैं चौदह नंबर क्वेश्चन क्या है, मिठास शब्द में प्रत्यय है, मिठास शब्द में प्रत्यय है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगी चौदह का राइट आंसर ऑप्शन सी आस। प्रत्यय क्या होता है, लास्ट वाला होता है, तो यहाँ पे मिठास में प्रत्यय क्या हो गई, ऑप्शन सी आस हो गई राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे क्या है, व्यापार शब्द का विशेषण होगा, तो व्यापार शब्द का विशेषण क्या होगा, ऑप्शन सी यहाँ पे व्यापारिक राइट आंसर हो जाएगी। और जो है यहाँ पे अगर हम बात करें, ये तो हो गई हिंदी सौ मार्क्स की, अभी और सारे क्वेश्चन देखेंगे, पहले ये बात कर लेते हैं हिंदी पचास मार्क्स अगर आप लोग का है तो उसका जो है आपको लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में है, उसका भी मॉडल पेपर का सॉल्यूशन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब कुछ बताया गया है, आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके वो वीडियो देख सकते हैं। सोलह नंबर क्वेश्चन है, सुभद्रा कुमारी चौहान की लिखी कविता कौन है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पुत्र वियोग। सत्रह नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पे क्या है, जन जन का चेहरा एक के रचनाकार है, जन जन का चेहरा एक के रचनाकार कौन है, तो राइट आंसर सत्रह का हो जाएगा ऑप्शन ए, ऑप्शन ए हो जाएगा गजानन माधव मुक्ति बोध यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अठारह नंबर क्वेश्चन है, ज्ञानेंद्रपति का जन्म किस प्रांत में हुआ था, ज्ञानेंद्रपति की का जन्म जो है किस प्रांत में हुआ था, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन डी झारखंड में, अठारह का राइट आंसर झारखंड हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है उन्नीस नंबर, जो कि है लोक लोक का विशेषण है। लोक का विशेषण क्या होगा? तो उन्नीस का राइट आंसर ऑप्शन सी लौकिक हो जाएगा। अभी आगे देख लेते हैं क्या है। बीस नंबर क्वेश्चन क्या है, समास शब्द का अर्थ है। समास शब्द का अर्थ है, तो बीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी संक्षेप। समास समास का अर्थ क्या होता है? संक्षेप और छोटा करना। और यहाँ पे क्या है इक्कीस नंबर क्वेश्चन क्या है, लड़कपन शब्द में पढ़ते हैं। तो यहाँ पे पढ़ते पूछ रहा है ना, तो राइट आंसर यहाँ पे ए हो जाएगा अन, लड़कपन। यहाँ पे लास्ट वाला पढ़ते हैं मतलब लास्ट वाला। और यहाँ पे बाईस नंबर क्वेश्चन हो जाएगी, इक्कीस का राइट आंसर ए हो गई। बाईस नंबर क्वेश्चन है, हिमालय शब्द का संधि विच्छेद लिखे। तो बाईस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हिमजोर आलय, हिमजोर आलय। फिर यहाँ पे तेईस नंबर क्वेश्चन है, जूठन आत्मकथा, जूठन आत्मकथा में स्कूल के प्रधानाध्यापक का क्या नाम था? तो राइट आंसर हो जाएगी option C Kaliram, option C right answer हो जाएगी। क्या चीज़? Option C Kaliram. और चौबीस नंबर क्वेश्चन है यहाँ पे, जायसी ने अपनी एक आंख की तुलना किससे की है? तो राइट आंसर हो जाएगा चौबीस का ऑप्शन डी दर्पण से। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, शिक्षा शीर्षक पाठ के रचयिता हैं। शिक्षा शीर्षक पाठ के रचयिता हैं, तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगी option C J Krishnamurti, option C J Krishnamurti right answer हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, जूठन किस चेतना की रचना है? जूठन किस चेतना की रचना है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी दलित चेतना की, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगी। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, यथार्थ शब्द कौन समास है? यथार्थ शब्द कौन समास है? तो राइट आंसर सत्ताईस का हो जाएगा ऑप्शन ए, ऑप्शन ए अव्ययी भाव हो जाएगा। यहाँ पे प्रिंटिंग मिस्टेक है, अव्ययी भाव यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, बातचीत शीर्षक निबंध किस विधा की रचना है? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे क्या चीज़, ऑप्शन ए निबंध। बातचीत क्या है, ये जो है किस विधा की रचना है, निबंध हो जाएगा यहाँ पे। उनतीस नंबर क्वेश्चन यहाँ पे देख लेते हैं क्या है, कुरमाई का आ, क्या अर्थ होता है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आंसर ऑप्शन बी मंगनी होता है। कुरमाई का क्या अर्थ होता है? मंगनी, ऑप्शन बी राइट आंसर हो गई। तीस नंबर क्वेश्चन है, किसे लोकनायक के नाम से जाना जाता है? तो जयप्रकाश नारायण को, ऑप्शन डी। और जो है अगर आपको ये वीडियो अगर पसंद आ रही होगी तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको ऐसी वीडियोस आपको मिलते रहें, और बेल आइकन को भी ज़रूर ऑन कर लीजिएगा। यहाँ पे इकतीस नंबर क्वेश्चन क्या है, जिसकी ग्रीवा सुंदर हो का एक शब्द होगा, क्या होगा? तो सुग्रीव हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, अदरक शब्द का लिंग निर्णय करें। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी पुल्लिंग यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगी। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, उत्पत्ति की दृष्टि से शब्द के कितने भेद हैं? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा क्या चीज़, ऑप्शन डी हो जाएगा, ऑप्शन डी।
यानी चार हो जाएंगे। शब्द शब्द के कितने भेद हैं उत्पत्ति की दृष्टि से? तो चार। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पे क्या है, चौंतीस नंबर है, मालती का पति पेशे से क्या है? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे चौंतीस का ऑप्शन बी डॉक्टर। अगला क्वेश्चन है पैंतीस नंबर क्या है, प्रेमचंद्र क्या थे? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा पैंतीस का ऑप्शन डी एक कथाकार थे। प्रेमचंद्र क्या थे? एक कथाकार, ऑप्शन डी राइट आंसर हो गई। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पे है, त्रिभुवन शब्द कौन समास है? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे क्या चीज़, थर्टी सिक्स का ऑप्शन बी यानी दिग्गु समास हो जाएगा। यहाँ पे सैंतीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है, जल का पर्यायवाची होगा। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा नीर। पर्यायवाची मतलब मिलता जुलता शब्द, तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा नीर। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, पक्षी शब्द का पर्यायवाची है। पक्षी का पर्यायवाची क्या हो जाएगा, मिलता जुलता शब्द, तो यहाँ पे खग हो जाएगा, संस्कृत में खगा भी हो सकता है यहाँ पे। उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, पुत्र शब्द का पर्यायवाची है, मतलब मिलता जुलता शब्द, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा क्या चीज, ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पे तनय, ऑप्शन बी। चालीस नंबर क्वेश्चन है, गीला शब्द का विलोम होगा क्या चीज? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा सूखा, ऑप्शन सी यहाँ पे हो जाएगा, ऑप्शन सी। चालीस का राइट आंसर ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पे इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, घात का विपरीतार्थक शब्द है, मतलब उल्टा शब्द कौन सा है? तो इकतालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी प्रतिघात, घात का विपरीतार्थक शब्द प्रतिघात। बयालीस नंबर क्वेश्चन है, गुच्छा शब्द संज्ञा है, तो राइट आंसर यहाँ पे बयालीस का हो जाएगा ऑप्शन बी समूहवाचक। अगला क्वेश्चन यहाँ पे तैंतालीस नंबर क्वेश्चन क्या है, जिनमें दो पद हैं, जिसके दो पद हैं सॉरी जिसके दो पद हैं का एक शब्द है, क्या हो जाएगा? तो द्विपद यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं चौवालीस नंबर क्या है, अन्न लगना मुहावरे का अर्थ है, तो राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा चौवालीस का ऑप्शन बी स्वस्थ रहना। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है यहाँ पे, गुप्त शब्द का विलोम होगा, मतलब उल्टा क्या होगा? तो गुप्त का हो जाएगा प्रकट, यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं छियालीस नंबर, इसमें क्या है, जिसके पानी में बिना है, जिसके पानी में बिना है का एक शब्द होगा, क्या होगा? बिना पानी हो जाएगा, ऑप्शन सी राइट आंसर, छियालीस का राइट आंसर सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, महोत्सव शब्द का संधि विच्छेद है, क्या हो जाएगा? सैंतालीस का राइट आंसर ऑप्शन ए महाजोर उत्सव। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन क्या है, दो दिन का मेहमान मुहावरे का अर्थ है, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा जल्द भागने वाला, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। उनचास नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है, कांटा कांटा शब्द का विशेषण होगा, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा उनचास का ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर कटीला। और फिर जो है पचास नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पे क्या है, ईंट का जवाब पत्थर से देना मुहावरे का अर्थ होगा, तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, किसी की दुष्टता का करारा जवाब देना, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अब जो यहाँ पे इक्यावन से साठ नंबर क्वेश्चन है, ये क्या है, ऑप्शनल क्वेश्चन है।
अगर आपको उन पचास नंबर एक से पचास तक में अगर किसी का आंसर नहीं पता है तो आप उसके बदले जो है इस दस क्वेश्चन में से कोई कर सकते हैं। तो ये सब ऑप्शनल में आ जाती है। इक्यावन नंबर क्वेश्चन क्या है, ग्राम शब्द का विशेषण है। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा इक्यावन का ग्रामीण, ऑप्शन बी। बावन नंबर क्वेश्चन है, अभियोजन शब्द में कौन उपसर्ग है। जहाँ पे उपसर्ग पूछ रहा है ना, स्टार्टिंग वाला शब्द उपसर्ग मतलब, तो बावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अभी। यहाँ पे स्टार्टिंग में दिख रहा है अभी, तो अभी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्या है, आंशिक शब्द में कौन प्रत्यय है। तो यहाँ पे प्रत्यय पूछ रहा है ना लास्ट वाला, तो इक हो जाएगा, इक प्रत्यय, ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। चौवन नंबर क्वेश्चन क्या है, तुलसीदास के शिक्षा गुरु कौन थे। तो यहाँ पे चौवन नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए नरहरिदास, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा नरहरिदास, ऑप्शन ए। फिर पचपन नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, भूषण ने किस रस को प्रमुखता दी है। तो पचपन का जो राइट आंसर क्या हो जाएगी, ऑप्शन ए हो जाएगा, वीर रस को प्रमुखता दी है किसने, भूषण ने। फिर छप्पन नंबर क्वेश्चन है, सरोज स्मृति किसकी रचना है। सरोज स्मृति किसकी रचना है। तो छप्पन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। और फिर संतावन नंबर क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पे क्या है, रोज कहानी की नायिका है। रोज कहानी की नायिका है कौन है। तो संतावन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, मालती। अगला अंठावन नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या है, विद्यार्थी और राजनीति निबंध किसका लिखा हुआ है। तो राइट आंसर यहाँ पे अंठावन का हो जाएगा भगत सिंह। भगत सिंह का क्या लिखा हुआ है, विद्यार्थी और राजनीति, जो विद्यार्थी के साथ जो राजनीति हो रहा है उसके बारे में लिखा हुआ है। किसने लिखा, भगत सिंह ने। और फिर जो है उनसठ नंबर क्वेश्चन में क्या है, सुरक्षा कहाँ हो सकती है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चुनौती को झेलने में, यहाँ पे ऑप्शन बी हो जाएगी राइट आंसर। साठ नंबर क्वेश्चन है, सलाम कहानी संग्रह के कहानीकार हैं। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा क्या चीज़, साठ का ऑप्शन ए ओम प्रकाश वाल्मीकि। सो यहाँ पे हम लोग साठ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देख लिए। अब यहाँ पे कुछ सब्जेक्टिव क्वेश्चन आते हैं, सो आप लोग आराम से इसको देख लीजिए। और वीडियो को अगर लाइक नहीं किया तो लाइक कर लीजिए, और आपको ऐसे ही और भी वीडियोस मिलते जाएंगे, उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए। और आप आराम से इस वीडियो को आराम से देख सकते हैं। यहाँ पे सब्जेक्टिव क्वेश्चन वीडियो को रोक के आराम से आप इसको पढ़ सकते हैं सारे क्वेश्चन को। मैक्स और आप इन सारे क्वेश्चन को अच्छे से याद कर लीजिए और सारे वीडियोस के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।